हेलो फ्रेंज वेल्कम तो यार यूट्यूब चैनल इंगलिश फैमली 87 सो अपना अपना इडा नॉबला प्राइड एंड प्रेजिडाइस ओस दे अपना लॉंग क्वेश्चन कर रहे सी क्रेक्टर स्केच्च जिडे अपना सब तो पहला कर रहे सी इस तो पिछलिया वीडिय इस फिडियो दे विच्छ आपना फोर्थ क्रेक्टर स्केच्च आइड है ये कर आंगे सो देखू स्टार्ट कर दियां Mr. Bingley is an attractive and well qualified young man ये डा मिस्टर बिंगले है ओ अट्रेक्टिव है ते वेल क्वालिफाइड है यंग मैन है बदिया पड़े लिए है हूँ मैरीज जेन जेन देना बया करवाँद है एंड दे विचे नॉबल दे विचे और असलए अन्ड थेन थी पॉपलर ये इज ब्रिलियंट देन देने अमीर है ओ डरसी तो जदा ब्रिलियंट है क्योंके उसनो गुड मैनर्जन ने दूसरे नी बद्या इज्यत करदा है He is not rude वो ज्यादा rude नहीं हेगा proud ज्यादा मतलकों अंडवी नहीं करदा and unsociable ते unsociable नहीं हेगा क्योंकि वो दुनिया दे नार मिल वरतना ये रहा हो रखदा है like दरसी क्योंकि दरसी है ये रहा हैगा सी थोड़ा जा He always remains happy and he is capable to make happy others वो हमेशा खुश रहनदा है अटे दूसरे नूँ खुश रखन दी काबलियत रखदा है Mr. Bingley is generous ओ ड्यालू है and unselfish अटे unselfish है मतल़ selfish नहीं हेगा He is never mean ओ कदे भी कट या पन नहीं दख़ँदा या कट या नहीं हेगा हो He doesn't try to find mistakes in others ओ दूजया ने विच्च गलतियां कड़न दी कोशिश नहीं करदा He believes too much on Darcy ओ Darcy दे बहुत जादा बलीव करदा है Darcy always advises him for his affairs in life या Darcy है जिन्दगी दे विच्च उसनों बहुत जादा जादे सलाह हो दिन दा है अपने दोस्त नों बिंगले नो He stops his romance with Jane Only because of Darcy Darcy दे कारन Darcy दे कहनते And restarts it when told to do so by Darcy अपने दोडर सी कहनते ही दोड़ा स्टार्ट करदा He is easy going ओ बहुत ही simple है सदा अरण जी life मतलब जह होदा है Simply easy going है मतलब ज़्यादा चातुर चलाक नहीं है This is one of his weakness ए उस दी weakness भी है ए चीज़ है एड़ी easy going He is easy influenced by others मतलब दूसरे दोड़ा हो Easily प्रवाबित कीता जा सकता है मतलब जल्दी बिशवाश कर लंदा है He is tempted to look at the netherfield house मतलब netherfield house है यड़ा ओ खरीदन दे ले उसनू अचानक लालच आगया उसने मन दे विच is satisfied with it इस दे नाड़ा हो satisfied है and takes it imminently ते imminently उसने एड़ा decision है ले लिया मतलब हाउस है यड़ा नेधर फील्ड उसने खरीद लिया Later he tells Mr. Bennett ते बाद दे विचो Mr. Bennett नू दस दे that he can leave netherfield within 5 minutes के जे करो चाहे पंजा मिटन दे विचे नाड़ा फील्ड एड़ा हाउस है हो चड़ सकद है if he likes जे करो चाहे it shows that ता एच ये ये येड़ी शो कर दिया है he is a little careless के थोड़ा जो careless भी है मतलब जादा नी सोच दा भी decision एकदम लेलन दा he does not have a strong bill one must have independence on decision मतलब जेड़ा इंसान है ओह इंडिपेंडेंट होना चाहें दा अपने decision लेन वासते and be able to carry them out ते जो decision ले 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 आप ता ओस नू मतलब खुल के बाहर कर दे अपने decision he allows that anyone can influence him that jane's love for him is not sincere मतलब कोई भी उसनू असानी दे नड़ प्रवावित कर सकता है कि जेड़ा जेन दा प्यार है उस दे ले सिंसियर नहीं हैगा मतलब जे कोई कह दे के जेन तोनू सचा प्यार नहीं कर दी तो हो उस दी गल्ला एड़ हो मन्द लंद है so he quits netherfield तो इस तरह मतलब जेड़ा नहीं दा फैसला कर लिया एंड लीवज बहाइंड दा इनुसेंट जेन अते जेड़ी जेन है उसनू मतलब पिछे छड़ता कर लीनू तो सफर फ्रॉम दा पेन मतलब जेड़ा दर्द हो चल लंदे लई ओफ सेपरेशन मतलब अलग होन दा फ्रॉम हम अब दे नाड़ मिस्टर बिंगलेज डाउटफुल माइंड जेड़ा मिस्टर बिंगलेज दा डाउटफुल माइंड दाउट कर दे हो मेक्स हिम हेटफुल इन दा आईज आज अफ एल्जवेथ अफ एल्जवेथ है यह चीज ओस दी बिंगलेरी बदिया नहीं समझी दिया हो नफर्त कर दिया इस चीज दे नाड़ बिंगलेज लव फार जेन इस एज संसीर एज हिज इज इज़ी गोइंग नेचर मतलब जेन नू जो प्यार कर दे हो बिंगले यो प्यार कर दे है जेन नू मतलब ओ भी उसे तरह ही कर दे है जिस तरह के लाइफ दे विच इज़ी गोइंग है मतलब जादा सीरियस नहीं लेंदा बिंगले लव्ज जेन सिंसीरली बट मतलो उसनों प्यार कर दा है बिलुकुल प्यार कर दा है बट इस लव लैक्स स्ट्रेंथ पर उस दे प्यार दे विचे स्ट्रेंथ नहीं थोड़ी काट है जेन इस सिंसीर इन लव दो शी डाज नौट एक्सप्रेस इट ओपनली हलाकि जेन इडी ओपनली नहीं बोल दी बट फिर भी बिंगले इन उसनीरली प्यार कर दिया सच्चे दिलू Mrs. Bennett's thought is correct about Bingley's correct जेन दी मता मतलो उसनी जेन इडी thought Bingley दे बारे बिलकुल correct है she thinks that he is so easy going that servants can cheat him कि यह बहुत जादा सिंपल है इजी गोइंग है जिड़े उस दे नौकर ने ओवी उसनों तो खा दे सकते ने हीज ऑलसो सो जनरस ओजादा मतलब बहुत जादा ड्यालू भी है एजी गल नी ड्यालू बहुत जादा है दैट इस बजट जिड़ा उसना खर्च आए हो हमेशा ही उसनी कमाई तो जादा हुदा है मतलब लोकानू हो मदद करता है लोकांदी है ना अपने नोकरांदी भी ते दूसरे लोकांदी भी मतलब चंगा बन्द है कोले में लाके मिस्टर बिंगले सो एसी क्रेक्टर स्केच्च ओफ मिस्टर बिंगले आई होप के तो अनू समझ आया होवेगा जेकर वीडियो चंगी लगी है ता वीडियो नू लाइक दे शेर जूरू करो और जेकर चैनल उपन नमें हो ता चैनल नू सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना सो मिल अगली वीडियो लेके औरों तक देव इजाज़त थैंक्यू सो मच